Hello everyone, welcome back to the Learners Study channel. आज के वीडियो में हम लोग मुगल साम्राज्य के नेक्स्ट वीडियो, जिसमें हम लोग मुगल साम्राज्य में किस तरीके से चित्रकला का विकास हुआ उसके बारे में बात करेंगे। इसके पहले वाले वीडियो में मैंने आप लोगों को मुगल साम्राज्य में स्थापत्य कला के विकास के बारे में बताया था, तो अगर आप लोगों ने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप लोग देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोग मेरे वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे कि history से जुड़े इसी तरीके के और भी वीडियो आप लोगों को मिलते रहें। इसके अलावा अगर आप लोग ancient history का भी सिलेबस देखना चाहते हैं तो उसका लिंक भी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप लोग ancient history के भी वीडियोस देखते देख सकते हैं। तो बने रहिए अब हमारे साथ for learn and study with Learners Study। चलिए अब हम लोग आज की वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोग थोड़ा बैकग्राउंड के बारे में बात कर लेते हैं। तो Delhi sultanate के विपरीत मुगल शासकों ने चित्रकला को बड़े पैमाने पर प्रोत्साहित किया। हम लोगों ने Delhi sultanate में स्थापत्य कला के विकास के बारे में डिटेल में बात की थी, लेकिन वहाँ पर हमें चित्रकला के किसी भी तरीके के साक्ष्य नहीं मिलते हैं, जबकि जो मुगल शासक थे उनकी चित्रकला के प्रति बहुत रुचि देखने को मिलती है। इसीलिए मुगल काल में चित्रकला का बहुत ज़्यादा विकास होता हुआ हमें दिखाई देता है। मुगलों की पृष्ठभूमि, मुगल शासकों का उदार दृष्टिकोण, इसके अलावा अकबर की जो नीति थी, इसके अलावा राजनीतिक राजनीतिक स्थिरता, इसके अलावा ईरान और यूरोप से निरंतर संबंध, इसके अलावा कागज़ की उपलब्धता, चित्रकला का क्षेत्रीय स्तर पर प्रचलन इत्यादि कुछ प्रमुख कारण थे जिन्होंने मुगल चित्रकला को प्रभावित किया। जैसा कि मैंने आप लोगों को स्थापत्य कला के बारे में अभी बताया था कि वहाँ पर कुछ ऐसे राज्य के किसी भी राज्य की कुछ ऐसी परिस्थितियाँ होती हैं जो उस टाइम कला को प्रभावित करती हैं। जैसे कि हमने स्थापत्य कला के बारे में भी बात की थी कि वहाँ पर कौन-कौन से फैक्टर स्थापत्य कला के विकास को प्रोत्साहित करती हैं, तो उसी तरीके से यहाँ भी बहुत सारे फैक्टर हमें देखने को मिल रहे हैं जो मुगल चित्रकला है उसको प्रभावित करते हैं। तो यहाँ पर मुगल शासकों की बहुत ज़्यादा रुचि चित्रकला के प्रति देखने को मिलती है। इसके अलावा राज्य में स्थिरता देखने को मिलती है। इसके अलावा ईरान और यूरोप से भी इनके अच्छे संबंध थे और वहाँ पर चित्रकला जो है उसको बहुत महत्व दिया जाता था, तो इस वजह से भी उसका प्रभाव भी मुगल चित्रकला पर पड़ता हुआ हमें दिखाई देता है। इसके अलावा कागज़ की भी पर्याप्त उपलब्धता थी, क्योंकि चित्रकला को बनाने के लिए कागज़ की ज़रूरत पड़ती थी, क्योंकि कागज़ पर ही तो डिज़ाइनिंग की जा सकती है, कागज़ पर ही तो चित्र बनाए जा सकते हैं, इसलिए इस टाइम कागज़ की भी बहुत ज़्यादा उपलब्धता थी, तो इस वजह से भी चित्रकला का विकास हो पाया।
अब हम लोग नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि ये जो चित्र इस टाइम बनाए जा रहे थे, यानी कि मुगल काल में जो चित्रकला थी उसकी प्रमुख विशेषताएं क्या-क्या थीं। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि यहाँ पर हमें भित्ति चित्र और लघु चित्र दोनों ही प्रकार के चित्रों के साक्ष्य मिलते हैं। लघु चित्रों के सर्वाधिक प्रमाण मिलते हैं, यानी कि यहाँ पर भित्ति चित्र और लघु चित्र दोनों ही तरीके के चित्र के प्रमाण मिलते हैं, लेकिन लघु चित्रों के प्रमाण ज़्यादा मिलते हैं। ये भित्ति चित्र और लघु चित्र जो हैं वो वही चित्र हैं जिनके बारे में हम लोगों ने एंशिएंट टाइम में अजंता और एलोरा की गुफाओं में भित्ति चित्र और लघु चित्रों के बारे में बात की थी। उसी तरीके के चित्र जो हैं वो इस टाइम भी बनाए जाते थे। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें लघु चित्र जो होते थे उनका निर्माण कपड़े, कागज़ एवं कागज़ की वसली पर किया जाता था। यानी कि कपड़े जो होते थे, कपड़े पर भी आप लोगों ने देखे होंगे प्रेजेंट टाइम में भी बहुत तरीके के चित्र बनाए जाते हैं। इसके अलावा कागज़ यानी कि जो पेपर होता है उस पर डिज़ाइनिंग की जाती थी। इसके अलावा कागज़ की जो बसली होती थी यानी कि जो कागज़ के जो पेजेस होते थे उन पर भी बहुत तरीके के चित्र बनाए जाते थे। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें राज दरबार से संबंधित चित्रों के भी साक्ष्य मिलते हैं एवं चित्रों में धर्मेतर विषयों को ज़्यादा महत्व दिया गया है, यानी कि जो धार्मिक संप्रदाय से संबंधित चित्र होते थे उनको ज़्यादा महत्व दिया गया है। इसके अलावा राज दरबार यानी कि जो मुगल दरबार है यानी कि मुगल शासक के जितने भी राज परिवार के सदस्य, इसके अलावा उनके राज्य में जो उनकी राज्य सभा होती थी या फिर जो उनका दरबार होता था उससे संबंधित बहुत सारे चित्र देखने को मिलते हैं। इसके अलावा राज दरबार से संबंधित चित्रों में हमें सभी ही निर्माण यानी कि व्यक्ति चित्र यानी कि पर्सन जो होते थे, जो व्यक्ति जो होते हैं उनके चित्र ज़्यादा बनाए जाते थे। इसके अलावा ग्रंथ चित्र बनाए जाते थे। ग्रंथ चित्रों का क्या मतलब है कि जो जितने भी इस टाइम ग्रंथ लिखे गए हैं, जैसे कि इनकी आत्मकथा लिखी गई है, जैसे आप लोगों ने बाबर की आत्मकथा के बारे में सुना होगा, अकबरनामा, इस तरीके से बाबरनामा, इस तरीके की बहुत सारे ग्रंथ हैं जो इस टाइम लिखे गए हैं, तो उनमें भी चित्र बनाए जाते थे, तो उसके भी प्रमाण मिलते हैं। इसके अलावा प्रकृति से संबंधित भी बहुत सारे चित्रों के प्रमाण मिलते हैं। तो ये सब जो है उनको इस टाइम महत्व दिया गया था। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें इस टाइम हमें आम जीव जनजीवन से भी संबंधित चित्र एवं महिलाओं के चित्रों को महत्व नहीं दिया गया था। यानी कि जैसा कि मैंने अभी बताया इस टाइम ज़्यादातर जो चित्र होते थे वो राजधर्मा राज दरबार या फिर किसी एक धर्म विशेष से संबंधित चित्र होते थे। लेकिन यहाँ पर आम जनजीवन यानी कि जो जनता जो होती थी, इसके अलावा महिलाओं से संबंधित कोई भी ज़्यादा चित्र देखने को नहीं मिलते हैं। हालांकि जो जहांगीर है उसने महिलाओं से संबंधित कुछ चित्र बनवाए थे, जैसे कि उसके राज परिवार से संबंधित जितनी भी महिलाएं होती थी, विशेषकर नूर जहाँ, उसका भी चित्र उसने बनवाया था, तो उसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें चित्रों में लेखांकन एवं भावनाओं को बारीकी से उकेरा गया है, यानी कि बहुत अगर चित्रों में कुछ लिखा भी जाता था तो वो बहुत ज़्यादा बारीकी से किया जाता था। इसके अलावा चित्र जो होते थे उनमें किसी भी चित्र में फीलिंग्स जो होती हैं, भावनाएं जो होती हैं, वो साफ-साफ समझ में आती हैं। जैसे कोई भी पेंटिंग आप बनाते हैं, एक तो ऐसी होती है कि वो ऐसे ही बना दी, बस उनमें फीलिंग्स समझ में नहीं आ रही है कि जिसका भी चित्र बनाया गया है उसकी फीलिंग उस टाइम किस तरीके की है। जैसे कि कभी किसी को हंसता हुआ दिखाया गया है, किसी को रोते हुए दिखाया गया है, या फिर किस तरीके के उसके चेहरे पर किस तरीके के भाव हैं, तो उनको भी बहुत बारीकी से दिखाया गया है, जिससे चित्र देखने पर ही साफ-साफ समझ में आ जाता है। इसके अलावा रंगों के बारे में अगर हम लोग बात करें, चित्रों में जो रंग भरे जाते थे उनमें ज़्यादातर चमकदार रंगों का प्रयोग किया जाता था। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें विभिन्न शासकों का इसमें क्या योगदान हमें देखने को मिलता है, तो सबसे पहले हम लोग बाबर के बारे में बात कर लेते हैं। बाबर जो है इसने अपनी आत्मकथा में चित्रकला के प्रति अभिरुचि व्यक्त की है, यानी कि बाबर जो है उसने अपनी आत्मकथा लिखी थी जिसका नाम बाबरनामा है। उससे पढ़ने के बाद हमें यह पता चलता है कि बाबर की चित्रकला के प्रति अभिरुचि थी। इसके अलावा बेहजाद नामक चित्रकार का भी बाबर ने अपनी आत्मकथा में उल्लेख किया है, लेकिन चित्रकला के क्षेत्र में राजनीतिक आर्थिक कारणों से कुछ योगदान नहीं दे पाता है। यानी कि बाबर जो है उसका चित्रकला के प्रति अभिरुचि तो थी, यानी कि उसका बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था, लेकिन जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि बाबर के टाइम पर बहुत ज़्यादा राजनीतिक अस्थिरता देखने को मिल रही थी, उसने बहुत सारे युद्ध किए थे। इसके अलावा और भी जो आस पड़ोस के उसके राज्य थे, क्योंकि उस टाइम उसे अपना साम्राज्य का विस्तार भी करना था। इसके अलावा जितने भी उसके पड़ोसी राज्य थे उनसे भी उसके लगातार युद्ध होते रहते थे, तो इस वजह से बहुत ज़्यादा अस्थिरता देखने को मिल रही थी। इस वजह से वो चित्रकला के विकास में कुछ ज़्यादा योगदान नहीं दे पाता है। अब हम लोग नेक्स्ट बात कर लेते हैं हुमायूं के बारे में। तो बाबर की तरह हुमायूं भी चित्रकला में विशेष रुचि रखता था और विपरीत परिस्थितियों में भी चित्रकला को संरक्षण प्रदान करता था। विपरीत परिस्थितियों में कहने का क्या मतलब है? निर्वाचन, सॉरी यहाँ पर निर्वासन है, ये निर्वासन है, निर्वाचन नहीं है। निर्वाचन का मतलब तो चुनाव या मतदान से होता है, निर्वासन शब्द है यहाँ पर, चा की जगह पे आप लोग सा कर लीजिएगा। तो निर्वासन के दिनों में ईरान और काबुल में हुमायूं ने अब्दुल समद और सैयद अली के नेतृत्व में मुगल चित्रकला की नींव रखी थी। निर्वासन से यहाँ कहने का मतलब क्या है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था, बाबर पहले शासक बनता है सॉरी हुमायूं बाबर के बाद पहले कुछ टाइम के लिए शासक बनता है, लेकिन बीच में शेरशाह सूरी जो है वो बाबर से आ, जो युद्ध करता है और उससे मुगल साम्राज्य जो है उसको छीन लेता है और उसके बाद फिर वो अपने साम्राज्य यानी कि शेरशाह सूरी सूर साम्राज्य की स्थापना करता है। फिर कुछ टाइम वो दिल्ली पर शासन करता है, उसके बाद बाबर जो है वो फिर से वापस से अपना मुगल साम्राज्य उससे प्राप्त कर लेता है। तो इस तरीके से बीच का जो टाइम पीरियड था, यानी कि जब शेरशाह सूरी का टाइम पीरियड था, उस टाइम बाबर जो है वो ईरान चला गया था और वहाँ पर उसने ईरान में ही वहाँ पर उसने काबुल से सॉरी ईरान और काबुल में हुमायूं ने वहाँ पर अब्दुल रसद और सैयद अली जो है वो प्रमुख चित्रकार हुआ करते थे, उनसे बाबर ने चित्रकला सीखी और वहाँ पर अपने चित्रकला जो है उसकी नींव रखी थी। और इसी दौरान अकबर का भी चित्रकला के प्रति रुझान होता हुआ दिखाई देता है। इसीलिए ये जो चित्रकार हैं अब्दुल समद और सैयद अली, ये हमें अकबर के टाइम पे भी देखने को मिलते हैं, जिन्होंने अकबर को भी बहुत ज़्यादा चित्रकला के लिए प्रेरित किया। तो हम लोग उस टाइम बात करेंगे। अब हम लोग नेक्स्ट बात कर लेते हैं अकबर के बारे में। हुमायूं के बाद अब हम लोग अकबर के बारे में ही बात कर रहे हैं। तो अकबर के शासनकाल में चित्रकला का व्यापक विकास हुआ, यानी कि बाबर के सॉरी हुमायूं के टाइम पर इतना ज़्यादा विकास नहीं हो पाया था क्योंकि राजनीतिक परिस्थितियां और आर्थिक परिस्थितियां इतनी अच्छी नहीं थी, बहुत ज़्यादा राज्य में अस्थिरता थी। लेकिन अकबर जो आता है वो अपने शासन के कुछ टाइम बाद अपने राज्य में स्थिरता लेकर आता है और अपने साम्राज्य का बहुत ज़्यादा विस्तार कर लेता है। तो फिर वो चित्रकला की ओर ध्यान देता है। तो अकबर ने ग्रंथ चित्रण पर विशेष ध्यान दिया, यानी कि इस टाइम जो भी ग्रंथ लिखे गए हैं उनमें चित्र बनाने जाने पर अकबर ने विशेष ध्यान दिया। अगर हम लोग बात करें भारतीय ग्रंथों में दस्ताने, अमीरे, हमजनामा, इसके अलावा और अगर हम लोग बात करें यहाँ पर ये भारतीय ग्रंथ नहीं, ये यहाँ पर आप लोग ईसाई ग्रंथ कर लीजिएगा, क्योंकि ये जो अभी मैंने बताया ये भारतीय ग्रंथ हैं। उसके अलावा यहाँ से हम लोग देख रहे हैं ये ईसाई या फिर इस्लामिक ग्रंथ आप लोग इन्हें कर लीजिएगा। तो उनमें हमें बाबरनामा, अकबरनामा, रमजामा इत्यादि ग्रंथों पर चित्र बनाए गए हैं। यानी कि शुरू के जो मैंने ग्रंथ बताए हैं ये भारतीय ग्रंथ हैं और ये जो यहाँ से मैंने ग्रंथ बताए हैं बाबरनामा, अकबरनामा, रमजामा, ये जो ग्रंथ हैं ये इस्लामिक ग्रंथ हैं। तो इन दोनों ही तरीके के ग्रंथों में हमें चित्र बने हुए दिखाई देते हैं। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें ग्रंथों से संबंधित विषयों को चित्रों के माध्यम से कथात्मक रूप में भी प्रस्तुत किया जाता था। यानी कि अगर हम लोग बात करें ये बहुत सारे जो ग्रंथ थे इनमें जो भी चित्र बनाए गए थे उनको बाद में कथा के रूप में भी प्रस्तुत किया जाता था। यानी कि जो इन्हें हम लोग कह सकते हैं नाटक या ड्रामा भी किए जाते थे, जो इनमें चित्र बने होते थे उनके आधार पर उन तरीके के चित्रों को देख देख कर ये लोग अपनी एक कथा रचते थे या फिर एक नाटक या फिर ड्रामा प्रेजेंट करते थे। तो उस तरीके का भी हमें यहाँ पर देखने को मिलता है।
इसके अलावा अगर हम लोग नेक्स्ट बात करें, ग्रंथ चित्रण के साथ साथ अकबर के काल में हमें सभी ही चित्र एवं प्रतीकात्मक चित्रण के भी साक्ष्य मिलते हैं। सभी चित्र का मतलब मैंने अभी बताया व्यक्ति चित्र, यानी कि एक पर्सन टू पर्सन के जो चित्र बनाए जाते थे उन्हें सभी चित्र कहा जाता है। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ अकबर के टाइम पर ग्रंथ चित्र ही होते थे, वहाँ पर हमें सभी या फिर व्यक्ति चित्र, इसके अलावा प्रतीकात्मक यानी कि प्रतीक जो होते हैं, किसी भी चीज़ का जो प्रतीक होता है उस तरीके के भी बहुत सारे चित्र देखने को मिलते हैं। इसके अलावा यहाँ पर हमें लघु चित्रों के साथ साथ फतेहपुर सीकरी और आगरा के किलों से भित्ति चित्र के भी प्रमाण मिलते हैं। यानी कि ऐसा नहीं है कि अकबर के टाइम पर सिर्फ हमें लघु चित्रों के ही साक्ष्य मिलते हैं। लघु चित्र उन्हें कहा जाता है, जैसे अभी मैंने बताया किताबों में या जो ग्रंथ हैं उनमें चित्र बनाना, इसके अलावा किसी पर्सन का चित्र बनाना, इसके अलावा और भी जो जो छोटी जगह पर चित्र बनाए जाते हैं उन्हें लघु चित्र कहा जाता है। जबकि जो भित्ति चित्र होते हैं वो गुफाओं में बनाए जाते हैं ज़्यादातर, तो उनके भी हमें प्रमाण मिलते हैं क्योंकि ये किले में बनाए गए हैं। तो यानी कि किसी बड़ी जगह पर, गुफा कह लें या फिर किले जो हैं, किले के अंदर जो दीवारें होती थी उन पर भी चित्र बनाए जाते थे, तो उनके भी एग्जाम्पल हमें देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा अकबरकालीन चित्रों पर विभिन्न संस्कृतियों का भी प्रभाव पड़ता हुआ दिखाई देता है। जैसे कि अगर हम लोग बात करें प्रकृति चित्रण और सभी ही निर्माण यानी कि व्यक्ति जो चित्र हैं उन पर हमें ईरानी प्रभाव पड़ता हुआ दिखाई देता है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें चित्रों में जो अग्र संक्षेपण किया जाता था उस पर हमें यूरोपियन प्रभाव पड़ता हुआ दिखाई देता है। इसके अलावा गोल ब्रश एवं नीले रंग का प्रयोग राजस्थानी संस्कृति का प्रभाव दिखाई देता है। यानी कि ये लोग अपने चित्र बनाते टाइम गोल ब्रश का प्रयोग करते थे और नीले रंग का ज़्यादातर प्रयोग करते थे, तो वो हमें राजनी राजस्थानी जो संस्कृति है उसका प्रभाव दिखाई देता है। अब हम लोग नेक्स्ट बात करें अगर, तो ये आप देख सकते हैं ये अकबर के टाइम बनाए गए कुछ प्रमुख चित्र हैं। इन चित्रों को देखकर आप समझ ही गए होंगे कि ये ज़्यादातर जो चित्र हैं वो राज दरबार से संबंधित चित्र हैं, क्योंकि यहाँ पर ये राजा को दिखाया गया है और ये राजा के दरबार में जो प्रजा उनसे मिलने आई है या फिर राजा के दरबार में ये ऊपर जो हैं वो उसके मंत्री या फिर उसके सलाहकार वगैरह हो सकते हैं। तो इस तरीके के जो चित्र हैं वो इस टाइम बनाए गए हैं। अब हम लोग नेक्स्ट अगर बात करें रामायण और महाभारत इत्यादि ग्रंथों का चित्रण तथा दरबार में हिंदू, मुस्लिम और देशी विदेशी चित्रकारों को संरक्षण भी प्रदान किया गया। यानी कि ऐसा नहीं है कि अकबर ने सिर्फ इस्लामिक जो ग्रंथ हैं उनमें ही चित्रों का निर्माण करवाया है, उसने कुछ जो भारतीय जो प्राचीन ग्रंथ हैं उनमें भी चित्रों का निर्माण करवाया। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि अकबर ने रामायण और महाभारत का फारसी में अनुवाद कराया था, तो जब उसने अनुवाद कराया था उस टाइम उन, उसने चित्रों का भी निर्माण करवाया था। इसके अलावा अकबर के दरबार में हमें हिंदू, मुस्लिम और देसी विदेशी दोनों ही तरीके के चित्रकार जो हैं वो दिखाई देते हैं। जैसे कि अगर हम लोग बात करें अब्दुल समद, और, और सैयद अली, ये अभी मैंने बताया था ईरान और काबुल के चित्रकार हैं। इसके अलावा दसवंत और बसावन इत्यादि प्रमुख चित्रकार उस टाइम हमें अकबर के टाइम पर देखने को मिल जाते हैं। तो ये हम लोगों ने अकबर के बारे में बात कर ली। अब हम लोग जहांगीर के बारे में बात कर लेते हैं। तो मुगल चित्रकला के दृष्टिकोण से जहांगीर का काल सर्वाधिक महत्वपूर्ण माना जाता है। जिस तरीके से स्थापत्य कला के विकास में शाहजहां का काल सब सर्वाधिक महत्वपूर्ण माना जाता है, उसी तरीके से चित्रकला के दृष्टिकोण से अगर हम लोग बात करें तो जहांगीर का काल सर्वाधिक महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि जहांगीर जो है इसके चित्रकला में रुचि बचपन से ही देखने को मिलती है। यानी कि जब ये बचपन में था, यानी कि जब ये बहुत छोटा था, तभी से ये चित्रकारी करने लगा था। जहांगीर के काल में चरित्र चित्रण के स्थान पर सभी के निर्म सभी के निर्मों को सॉरी सभी के निर्माण को अत्यधिक महत्व दिया गया है। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पर सिर्फ किसी एक पर्टिकुलर पर्सन के चरित्र चित्रण ही किया गया है, यहाँ पर हमें सभी तरीके के लोगों का चित्र बनते हुए दिखाई देते हैं। जैसे कि अगर हम लोग बात करें, जहांगीर ने राज परिवार के अनेक सदस्यों का चित्र बनवाया था, यहाँ तक कि इसने नूर जहाँ का भी चित्र बनवाया था। तो नूर जहाँ का चित्र जो है वो हमें पहली बार किसी महिला का चित्र बनता हुआ दिखाई देता है, क्योंकि उससे पहले महिलाओं के चित्रों को इतना ज़्यादा महत्व नहीं दिया जाता था। इसके अलावा ज़्यादातर चित्र जो होते थे वो राज दरबार से संबंधित होते थे, जबकि जहांगीर ने राज परिवार के सदस्यों के भी चित्र बनवाए थे, यानी कि इसके परिवार में जितने भी सदस्य हुआ करते थे उन सबके इसने चित्र बनवाए थे। इसके अलावा जहांगीर के चित्रों की अगर हम लोग बात करें, उनमें हमें देखने को मिलता है कि बीजापुर एवं ईरान के शासक के चित्र का चित्र बनाने के लिए अपने चित्रकारों को भेजा था। यानी कि ऐसा नहीं है कि जहांगीर ने सिर्फ अपने दरबार में ही चित्र बनाए थे, इसने और दूसरे देशों के लिए भी अपने चित्रकारों को भेजा था और उनको भी चित्रकला के प्रति आकर्षित किया था या चित्रकला के लिए प्रेरित किया था। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें, इस काल में बड़े पैमाने पर प्रतीकात्मक चित्र भी बनाए गए हैं। जैसे कि अगर हम लोग बात करें, एक चित्र में मलिक अंबर के सिर को पैर से मारते हुए दिखाया गया है, यानी कि इसमें प्रतीक करते हुए दिखाया गया है। अब ये किस चीज़ का प्रतीक करता है इसके बारे में मुझे कोई आइडिया नहीं है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें, प्रकृति का यथार्थवादी चित्रण किया गया है। जैसे कि अगर हम लोग बात करें, अकबर ने भी प्रकृति का चित्रण किया था, लेकिन उसका जो चित्रण था, प्रकृति चित्रण, वो यथार्थवादी नहीं होता था, वो प्रतीकात्मक होता था। जैसे कि अगर हम लोग बात करें, अकबर ने बादल यानी कि जो क्लाउड्स होते हैं उनका चित्र बनाया था, उसमें उसने क्लाउड्स यानी कि बादल को रुई की तरह दिखाया था, जबकि जो जहांगीर है उसने एकदम यथार्थवादी जिस तरीके के बादल होते हैं उस तरीके के उसने चित्रों का निर्माण करवाया था, तो उनमें हमें बहुत ज़्यादा यथार्थवाद देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें जहांगीर कालीन चित्रों में पेड़ पौधे, इसके अलावा जीव जंतु इत्यादि का भी बड़े पैमाने पर प्रयोग किया गया है। यानी कि ऐसा नहीं है कि इसमें सिर्फ इसने व्यक्तियों का ही चित्र बनवाया है, इसने पेड़ पौधे जीव जंतु सभी को अपने चित्रों में शामिल किया है। इसीलिए कहा गया है यहाँ पर कि इसने सभी के चित्रों के निर्माण, इस पैराग्राफ को आप थोड़ा सही कर लीजिएगा कि जहांगीर के काल में सिर्फ चरित्र चित्रण को ही महत्व नहीं दिया गया है, इसने सभी के चित्रों के निर्माण को अत्यधिक महत्व दिया है। तो ये आप लोगों ने देख लिया। अब हम लोग देख लेते हैं, यहाँ पर आप लोग कुछ प्रमुख चित्र देख सकते हैं। ये आप लोग नूर जहाँ का चित्र देख रहे हैं जो जहांगीर ने बनवाया था। इसके अलावा आप और भी तरीके के चित्र देख सकते हैं। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें, अकबर की तरह जहांगीर ने भी हिंदू मुस्लिम चित्रकारों को संरक्षण प्रदान किया था। इस दौर के अगर हम लोग कुछ प्रमुख चित्रकारों के बारे में बात करें तो उस्ताद मंसूर, अबुल हसन, मनोहर, विशन दास इत्यादि जो प्रमुख चित्रकार थे वो हमें जहांगीर के टाइम पर देखने को मिलते थे। इसके अलावा जहांगीर ने चित्रों के संरक्षण के लिए मुरक्के या फिर जिसे हम लोग एल्बम कहते हैं उसका भी निर्माण करवाया था। यानी कि आजकल जो फ़ोटो एल्बम जो आप लोग देखते हैं उसकी शुरुआत जहांगीर के टाइम पर ही हुई थी। इसने भी बहुत सारे चित्र बनवाए थे और उनको एक एल्बम बना के उनको संभाल के रखा था, तो वो प्रथा भी हमें जहांगीर के टाइम से ही देखने को मिलती है। इसके अलावा अगर हम लोग बात कर लेते हैं अब शाहजहाँ के टाइम पर, शाहजहाँ के बारे में अगर हम लोग बात करें तो जहांगीर की तुलना में शाहजहाँ के काल में चमकीले एवं सुनहरे रंगों का अत्यधिक प्रयोग हुआ है। यानी कि इसके टाइम पे जो चित्र बनाए जाते थे उनमें ज़्यादातर चमकने वाले जो कलर होते हैं या फिर जो सुनहरे रंग के कलर होते हैं उनका ज़्यादातर प्रयोग किया गया है। साथ ही इसने ईसाई विषयों का भी प्रयोग किया है, यानी कि इसके जो चित्र होते थे उनमें हमें ईसाई धर्म से संबंधित भी बहुत सारी विशेषताएं देखने को मिल जाती हैं। अगर हम लोग बात करें चित्रकला में काले रंग या चित्रों में अपेक्षाकृत कम रंगों के प्रयोग की शुरुआत शाहजहाँ के काल में ही हुई थी। यानी कि इसके पहले किसी भी चित्र में काले रंग का प्रयोग नहीं किया जाता था। जैसा कि मैंने शुरू में ही बताया था, इस टाइम के जो चित्रों की विशेषताएं जो थी वो यही थी कि उनमें बहुत ज़्यादातर चमकीले रंगों का ही प्रयोग किया जाता था। लेकिन शाहजहाँ के टाइम पर हमें पहली बार काले रंग के चित्रों के भी प्रमाण देखने को मिल जाते हैं, या फिर ऐसे भी चित्र देखने को मिले हैं जिनमें बहुत ज़्यादा कम रंगों का प्रयोग किया गया है, यानी कि उनमें रंग ज़्यादा नहीं भरे जाते थे। शाहजहाँ के पश्चात राजनीतिक धार्मिक कारणों से औरंगजेब के काल में मुगल चित्रकला का तेजी से पतन होने लगा था और चित्रकारों ने क्षेत्रीय राज्यों की ओर प्रस्थान किया था। यानी कि शाहजहाँ के पश्चात उसके राज्य की जो परिस्थितियाँ थीं, राजनीतिक, आर्थिक या धार्मिक परिस्थितियाँ, उन सब के कारण चित्रकला का पतन होने लगा था। और जो प्रमुख चित्रकार थे, यानी कि जैसे अभी हम लोगों ने शाहजहाँ, सॉरी जहांगीर और अकबर के टाइम पर इतने सारे चित्रकार देखे थे, तो वो जो भी चित्रकार हुआ करते थे उन्होंने अब क्षेत्रीय राज्यों की ओर प्रस्थान करना शुरू कर दिया था। तो अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो से इस टाइम के जितने भी क्षेत्रीय राज्य हुआ करते थे उनके बारे में बात करेंगे, जिससे आप लोगों को क्षेत्रीय राज्यों के बारे में भी आइडिया हो जाएगा। तो ये आप लोग कुछ चित्र देख सकते हैं जो हमें शाहजहाँ के टाइम पर देखने को मिलते हैं। अब हम लोग आज की वीडियो को बस इतना ही रखते हैं। अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आज हमारा mughal empire कंप्लीट हो चुका है। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को क्षेत्रीय राज्यों के बारे में करवाऊंगी। उसके अलावा फिर मैं क्षेत्रीय राज्यों में किस तरीके से चित्रकला या स्थापत्य कला का विकास हुआ उसके बारे में करवाऊंगी। तो इस तरीके से आज के वीडियो को हम बस इतना ही रखते हैं। मिलेंगे अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।